नमस्कार, मैं हूँ sandeep chaudhary. आज सीधा सवाल में बात जात की, जाति की। पुरानी कहावत है, जात न पूछो साधु की, लेकिन यहाँ पर जात पर ही बवाल मचा हुआ है, और वो भी देश की सबसे बड़ी पंचायत संसद में। और दिलचस्प है, मतलब डिलिशियस आयरनी जिसे कहते हैं, एक अजीबोगरीब विरोधाभास भी है। जात पूछ लो तो दिक्कत, राजनीतिक बाण चलाए जा रहे हैं, तीर चलाए जा रहे हैं, और जात पूछी नहीं जा रही, जाति की गिनती नहीं हो रही, इस पर भी राजनीति हो रही है। और इसकी शुरुआत कैसे हुई, पहले वो कॉन्टेक्स्ट में डालने की जरूरत है। शुरुआत हुई थी कल, जाति पूछ ली अनुराग ठाकुर ने, केंद्रीय मंत्री रहे हैं, सांसद हैं, युवा हैं, लेकिन वरिष्ठ नेता भी कहा जा सकता है बीजेपी के। उन्होंने नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी की जाति के बारे में कहा कि जिसको अपनी जाति का नहीं पता वो जातिगत जनगणना की बात कर रहा है। इसे गाली करार दिया, लेकिन माफी के लिए कोई दबाव नहीं डाला राहुल गांधी ने अनुराग ठाकुर पर, लेकिन आक्रामक हो गए akhilesh yadav. यार जाति कैसे पूछ ली? पहले सुनिए ये तीखी नोकझोंक कल जो हुई लोकसभा में,
माननीय सभापति जी, जिसकी जात का पता नहीं वो गन्ना की बात करता है।
अनुराग ठाकुर जी ने मुझे इंसल्ट किया है, मगर मैं अनुराग ठाकुर जी से कोई माफी नहीं चाहता हूँ, मुझे कोई माफी की जरूरत नहीं है। मैं लड़ाई लड़ रहा हूँ, जितनी आपको गाली देनी है मैं आपसे कभी माफी नहीं मांगूँगा, मुझे आपकी माफी नहीं चाहिए।
सभापति महोदय, इनसे ये पूछना चाहता हूँ, आपने जाति कैसे पूछ ली है बताइए बस। आप जाति कैसे पूछ सकते हैं? आप बताएँ जाति कैसे पूछ सकते हैं आप?
और उसके बाद तो पूरी तरह से रायता फैल गया। दोनों तरफ से सत्ता पक्ष हो या विपक्ष हमलावर हो गए। अब दरअसल ये शुरुआत कहाँ से हुई? यहाँ शब्दों के बाण से नहीं, शुरुआत हुई हलवा सेरेमनी पर राहुल गांधी के बयान से। फोटो भी दिखाई उन्होंने, जिस पर ऐतराज दर्ज कराया स्पीकर ओम बिरला ने कि तस्वीरें मत दिखाइए। बजट में एक परंपरा है, हलवा बनता है और हलवा वो एक दूसरे को खिलाया जाता है। राहुल गांधी ने लोकसभा में वो तस्वीर दिखाई और कहा ये 20 अधिकारी थे, ये देश को हलवा यानी कि देश के संसाधन आपको मुझको बजट से क्या मिलता है? राज्यों को मिलता है, अलग-अलग क्षेत्रों को जो दिया जाता है, कि ये लोग जो बांट रहे हैं ये देश के तीन फीसदी हैं, आपस में ही बांट लेते हैं। देश का तिहत्तर फीसदी उनका कोई लेना देना नहीं है इसमें, ना वो बांटने वालों में है और उनको जो मिलना चाहिए ना वो मिलने वालों में है। और उसी को लेकर उन्होंने जातिगत जनगणना की फिर से पैरवी कर दी कि भाई पिछड़ा वर्ग है तो कितना है ये तो पता होना चाहिए ना। जातिगत जनगणना इस देश में आखिरी बार 1931 में हुई थी, हालांकि 2011 में भी की गई, लेकिन वो आंकड़े कभी सार्वजनिक नहीं किए गए। वो आर्थिक और सामाजिक सर्वे था, सही मायने में जातिगत जनगणना भी नहीं थी। बिहार ने करवाई, उसको लेकर भी दिक्कतें आई और आरक्षण पर रोक लगती दिखाई दी और उसे जनगणना की जगह सर्वे करार दिया गया। तो कोई क्लैरिटी नहीं है। पर यहीं से राजनीति शुरू होती है क्या? और क्या जातिगत जनगणना की बात कर कर तिहत्तर फीसदी लोगों की बात कर बैकफुट पर डाल दिया बीजेपी को, और इसीलिए बीजेपी ने आक्रमण भी शुरू किया। अनुराग ठाकुर तो बोले ही कि जिनकी जाति का पता नहीं वो जातिगत जनगणना की बात कर रहे हैं। तो निर्मला सीतारमन ने, जो वो सिर पकड़ते हुए भी दिखी थी जब हलवा सेरेमनी को लेकर टिप्पणी की थी राहुल गांधी ने, उन्होंने सवाल दाग दिए कि Rajiv Gandhi foundation, Rajiv Gandhi charitable trust, इसमें कितने पिछड़े हैं, कितने दलित हैं, ये घड़ियाली आंसू क्यों बहा रहे हैं राहुल गांधी, ये क्यों नहीं बताते? काका कालेलकर जो पहला पिछड़ा आयोग था उन्नीस सौ तिरपन में जिसका गठन हुआ था और वो जातिगत जनगणना की बात भी कर रहा था, उसे 1961 में पंडित जवाहरलाल नेहरू जो उस वक्त के प्रधानमंत्री थे उसे खारिज क्यों कर दिया था? या मंडल कमीशन की रिपोर्ट पर भी इतने दिनों तक इंदिरा गांधी की सरकार थी, फिर रा-, राजीव गांधी की सरकार बनी, वो क्यों बैठ गए? अब राजीव गांधी फाउंडेशन में सोनिया गांधी, मनमोहन सिंह, पी चिदम्बरम, सुमन दुबे, अशोक गांगुली, मोंटेक सिंह अहलूवालिया, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी और विजय महाजन ये मेंबर हैं। दलित और पिछड़े इनमें नहीं है, ये बात सही है। तो क्या घेर दिया निर्मला सीतारमन ने? या जब वो घेर रही हैं कांग्रेस को तो उल्टे सवाल उनकी तरफ भी मुंह बाए खड़े हैं? फिर तो आरएसएस से भी पूछा जाना चाहिए। सौ साल पूरे होने वाले हैं आरएसएस के, कितने दलित या पिछड़े सरसंघचालक बने हैं? सात हुए हैं, उनमें से छह तो ब्राह्मण और वो भी चितपावन ब्राह्मण।
यही खेल है। अब जात पूछने पर इसे गाली बता रहे हैं राहुल गांधी या akhilesh yadav, आक्रामक हो रहे हैं, पर सरकार को घेर भी रहे हैं कि अरे भाई जातिगत जनगणना क्यों नहीं करते, जाति पूछिए, सिर्फ पिछड़ा वर्ग होने से काम क्या चल जाएगा, सत्ताईस फीसदी आरक्षण ही क्यों दिया जाएगा, मंडल आयोग में बावन फीसदी बताए गए थे ओबीसी, फिर एनएसएसओ का आंकड़ा आया उसमें बयालीस फीसदी बताए गए, पर बिहार में तो यह आंकड़ा कुल मिलाकर चौसठ फीसदी हो गया था। सिर्फ पिछड़ों पिछड़ों की, अति पिछड़ों और पिछड़ों की बात कर रहा हूं, तो सरकार वहां क्यों नहीं करती? तो हरेक के पाले में कुछ कुछ कमजोरियां तो दिखाई देती हैं। अब प्रधानमंत्री मोदी ने ट्वीट कर दिया अनुराग ठाकुर का बयान, और प्रधानमंत्री ने कहा कि भाई इसमें व्यंग भी है, इसमें तथ्य भी हैं, इनको देखने की जरूरत है, देखने लायक वीडियो है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि भाषण जरूर सुनना चाहिए, व्यंग तथ्य का बढ़िया मिलन इंडी गठबंधन की गंदी राजनीति को उजागर करता है। अब इस पर विशेषाधिकार हनन का मामला जोड़ दिया कांग्रेस ने, क्योंकि इस बयान में दो शब्द ऐसे हैं जिनको एक्सपंज कर दिया गया है, यानी कि सदन की कार्रवाई से बाहर कर दिया गया है। और यहां पर राहुल गांधी का वो बयान भी याद आता है। प्रधानमंत्री मोदी ने 2014 से पहले इस बात को भी सार्वजनिक किया था कि वो पिछड़ी जाति से आते हैं, चुनावी एक औजार के तौर पर इस्तेमाल किया गया था। तो राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा के दौरान दूसरा चरण जो था फरवरी में, आपको Narendra Modi की जाति के बारे में यह सच पता है, मोदी सामान्य वर्ग में पैदा हुए, मोदी जी लोगों को यह कहकर गुमराह कर रहे हैं कि वो ओबीसी हैं। दरअसल उनकी जाति 2000 में बीजेपी सरकार के कार्यकाल के दौरान ओबीसी सूची में शामिल की गई थी, उनका जन्म ओबीसी में नहीं हुआ था, पर आपका तो जन्म ओबीसी में नहीं हुआ, और आपने पिछड़े वर्ग के लिए क्या किया, यह अपने आप में सवाल है। और जब यह सवाल, जब जाति की हकीकत सामने आती है, तो यह सिर्फ कांग्रेस या बीजेपी का मसला क्यों हो जाता है? यह तो हमारे समाज, हमारी व्यवस्था, हमारे देश के हर अंग, हर संस्थान पर यह सवाल लागू होना चाहिए कि दरअसल कब्जा तो कुछ जाति विशेष ने कर रखा है, अगड़ी जातियों का ही वर्चस्व है।
तमाम जो संस्थाएं हैं, अब उसकी थोड़ी बानगी मैं आप तक पेश करता हूं। और पहले शुरुआत मैं मीडिया से ही क्यों ना कर दूं। जब हम ये सवाल उठाते हैं अखबारों में या न्यूज़ चैनलों में, पिछड़ी जाति, अनुसूचित जाति और जनजाति के कितने संपादक हुए हैं अखबारों में और चैनलों में? या ब्राह्मणवाद हावी रहा, कहीं भूमिहारवाद हावी है, अगड़ी जातियां सवर्णों का कब्जा है क्या? और हम माध्यम हैं, हम ही ओपिनियन बनाते हैं, खबरें आप तक पहुंचाते हैं। मैं अपने गिरेबान में झांकने को तैयार हूं। अब देश की जो 1000 टॉप कंपनी है उनमें ओबीसी, एससी और एसटी ये मिलाकर दो तिहाई से ज्यादा जनसंख्या हो जाती है। राहुल गांधी कहते हैं ये तो तिहत्तर फीसदी है, तो सात दशमलव चार फीसदी उनका प्रतिनिधित्व। हाई कोर्ट में कुल मिलाकर ओबीसी, एससी, एसटी जजेस की तादाद साढ़े सोलह फीसदी। सेंट्रल यूनिवर्सिटी में जो प्रोफेसर्स हैं ओबीसी, एससी और एसटी तीनों मिला दिए, और एससी एसटी का तो आरक्षण 1950 से चला आ रहा है, तेरह दशमलव दो फीसदी, तेरह दशमलव दो फीसदी। तो हम दरअसल घड़ियाली आंसू ही बहाते हैं क्या? और एक बड़ी अच्छी व्यवस्था तीन हजार साल से चली आ रही है, उसको चलने दीजिए। जहां सूट करता है जी उनतीस मंत्री पिछड़ी जाति से आते हैं हमारे, मोदी 2.0 में कहा जाता था, उनमें से कितने दरअसल प्रभावशाली मंत्रालयों का कार्यभार संभाल रहे थे, ये कोई बताएगा क्या? और इसी में अब राजनीति फंस गई है क्या? जाति जनगणना उसकी होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए? ओबीसी आरक्षण, ये बात मैं कितनी बार कह चुका हूं, जी रोहिणी आयोग ने भी इसकी तस्दीक की है तेरह एक्सटेंशन के बाद कि नौ सौ चौरानवे के करीब जातियां हैं छब्बीस सौ में, जिन्हें एक दाखिला एक नौकरी नहीं मिली, बावजूद इसके कि वो पिछड़ी जाति में शामिल हैं। 928 ऐसी जातियां हैं 2600 में जिन्हें दो दशमलव छह आठ फीसदी आरक्षण मिला है नौकरी और दाखिले में। एक फीसदी जातियां पचास फीसदी से ज्यादा नौकरी और दाखिले हथियार लेते हैं। ईडब्ल्यूएस के नाम पर दस फीसदी आरक्षण दिया जा रहा है, उसका पैमाना क्या है? आठ लाख रुपए सालाना आय। आठ लाख रुपए सालाना मतलब सड़सठ हजार रुपए महीना। सड़सठ हजार रुपए से कम कमाने वाले को गरीब मानते हो, पच्चीस हजार अगर कमा लो तो देश के टॉप टेन परसेंट में आते हैं आप।
और आईएएस बनी हुई वो पूजा वो किस तरह से पूरे सिस्टम को धता बता सकती है और डिसेबिलिटी के साथ भी क्या खेल हो सकता है, उन बातों को तो छोड़ दीजिए। यानी कि साधन वाले ही दरअसल देश में संपन्न हैं क्या? ये कड़वी बात भी आज चर्चा के विमर्श में मैं लाना चाहूंगा। ऐसे में आज का सीधा सवाल, और संसद से भी जुड़ा और आपसे मुझसे भी जुड़ा, जात पर और पात पर संसद में जंग इसी बात पर, और पब्लिक जाति बताए तो नेता क्यों बुरा मान जाए? यह भी तो अपने आप में एक सवाल है। पहचान भी है और गाली भी, कमाल की स्थिति हो गई है। चर्चा में मेरे साथ ए के वाजपेयी, एलजेपी रामविलास पासवान गुट के नेशनल वाइस प्रेसिडेंट और मुख्य प्रवक्ता हैं। मलूक नागर साहब लोकसभा सांसद रह चुके हैं, आरएलडी के महासचिव हैं। एनडीए खेमे से दो मेहमान। इंडिया खेमे से कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता सुरेंद्र राजपूत, समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता उदयवीर सिंह और जाने माने राजनीतिक विश्लेषक अभय दुबे इस चर्चा में जुड़ चुके हैं। ए के वाजपेयी, जिनकी जाति का ही नहीं पता वो जातिगत जनगणना की मांग कर रहे हैं। जिसकी जाति का नहीं पता मतलब?
देखिए sandeep जी, गंभीर विषय है और देश की जाति जो है सच्चाई है, इसको कोई नहीं झुठला सकता।
हम्म। हम्म।
ये देश जातियों में बटा हुआ है और जाति के बगैर कोई कामकाज नहीं होता है।
हम्म।
लेकिन इसके साथ साथ ये भी सच्चाई है कि पिछले सत्तर सालों से जातिगत जनगणना कराइए, जातिगत जनगणना कराइए, कराई क्यों नहीं हुई? उन्नीस सौ इकतीस में हुई थी पहले, लास्ट जो हुई थी, उसके बाद कितने साल बीत गए?
हम्म, हम्म। अच्छा, इन्होंने नहीं कराई तो आप भी नहीं कराएंगे।
और सबसे अभी आ रहा हूँ, आ रहा हूँ, आ रहा हूँ।
हम्म।
और सबसे ज्यादा जो राज किया है वो कांग्रेस ने किया।
हम्म।
उसके बाद यूपी में मुलायम सिंह ने भी किया, उनके पुत्र ने भी किया, बाकी जगह भी किया लोगों ने, किसी ने क्यों नहीं कराई? हाँ,
मतलब फिर तो मैं ये लॉजिक ना इतनी बार हो चुका है, ये एक मिनट सुनिए ना, एक एक वाजपेयी साहब सुनिए तो, पचपन साल राज किया, भट्टा बिठा दिया इस कांग्रेस ने देश का, कांग्रेस को डिसबैंड कर देना चाहिए।
नहीं नहीं, हम ये नहीं कह रहे, उसके पीछे नहीं, एक सेकंड, चलो सुन लेते। नहीं नहीं नहीं, हम वो नहीं, वो हम कह ही नहीं रहे वो बात।
अच्छा,
हम ये कहना चाह रहे हैं, हम कन्वे कन्वे ये करना चाह रहे हैं कि इसके पीछे कारण क्या है। चिदम्बरम साहब की पार्लियामेंट में स्टेट थी कि अगर इसको डिक्लेयर कर देंगे तो it will be dangerous consequences.
हम्म,
ये इंग्लिश में स्टेटमेंट थी उनकी।
तो दस साल में क्या हुआ?
मेरे एक सेकंड सुन तो लो
दो हज़ार अठारह में तब गृह मंत्री थे राजनाथ सिंह, कहा कि हम तो जातिगत जनगणना कराएंगे।
sandeep जी, सुन तो लो। अरे उसके बाद प्रधानमंत्री Narendra Modi ने जब ये नीतीश बाबू और ये लालू और ये कांग्रेस वाले सब डेलीगेशन लेके गए और उनसे मिल के आए, प्रेस लगी हुई थी बाहर पर, प्रधानमंत्री से जब मिलके आए, नीतीश बाबू ने कहा कि प्रधानमंत्री जी ने जातिगत जनगणना कराने से इनकार नहीं किया।
हम्म, हम्म।
आज भी वही स्थिति, हम इनकार कब कर रहे?
अच्छा। हाँ इनका हाँ भी नहीं करेंगे।
लेकिन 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 आप चिदम्बरम की स्टेटमेंट देख लो, अब इकतीस से और इतने साल राज किया, क्यों नहीं किया गया? तो इसका मतलब ना ना,
नहीं, मैं, मेरा सवाल जो मेन था, जो जाति नहीं बताता वो जातिगत जनगणना की बात कर रहा है, जिसकी जाति का नहीं पता। ये एक वरिष्ठ नेता जो केंद्रीय मंत्री भी रह चुका है।
जाति किसकी नहीं पता? क्या कहा उन्होंने? राहुल का नाम लिया?
हाँ मतलब सुधांशु सुधांशु भी कह रहे हैं, एक कमाल की बात है कि अनुराग ठाकुर ने किसी का नाम नहीं लिया, ये उड़ता तीर पकड़ कौन रहा है, यानी कि चोर की दाढ़ी में तिनका।
अरे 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 राहुल का नाम लिया? नहीं नहीं, ये तो फैक्चुअल नाम तो लिया नहीं ना, स्टेटमेंट आपके पास है बकायदा।
अरे बहुत सी बातें प्रधानमंत्री के बारे में कहते हैं बिना नाम लिए तब तो हो जाता है, गाली गलौज हो रही है, मेरा मेरा गला घोटा जा रहा है, प्रधानमंत्री ने कहा।
अरे पकड़ पकड़ते रहो पकड़ते रहो, पकड़ो। इससे इससे जो रियल इशू है वो साइड हो रहा है, ये नहीं समझ रहे राहुल गांधी।
अच्छा, कौन कर रहा है?
ये देखिए कौन कर रहा है? आपने बजट पे चर्चा थी, बजट पे चर्चा कर
जातिगत जनगणना की बात थी, हलवा सेरेमनी की बात हुई कि ये हलवा जो बांट रहे हैं ये तीन फीसदी लोग हैं, ये तिहत्तर फीसदी की अनदेखी करते हैं, इसीलिए मैंने रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट भी दिया।
कैसी किस हलवा हलवा सेरेमनी में कौन जाति पूछ रहा था? राहुल गांधी जाति पूछ रहे नेम प्लेट देख के।
हाँ।
एक तरफ आप जाति पूछ रहे हो, एक तरफ
नहीं, फिर पलटकर निर्मला सीतारमन ने सर भी पकड़ा और राजीव गांधी फाउंडेशन, हमने डिटेल निकाल ली, नहीं है कोई उसमें पिछड़ा या कोई दलित, तो फिर आरएसएस से भी पूछना चाहिए।
तो वही हम कह रहे हैं ना, आपका हम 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 उसका जवाब दे रहे हैं ना, हम ये राहुल गांधी पहले क्लियर तो हो जाओ, आप क्या चाह रहे हो? एक तरफ तो जाति पूछ रहे हैं हलवा वालों की, और एक तरह अगर, अगर आपकी इनडायरेक्टली पूछ ली गई तो आपको मिर्चें क्यों लग रही भाई?
हम्म हम्म
अरे ये, और तीसरी तरफ आप डिमांड कर रहे हो कि जातिगत जनगणना कराओ। जब जातिगत जनगणना होगी तो एक एक आदमी से उसकी जाति भी पूछी जाएगी।
हम्म।
और चौथी बात यह है कि आपने सत्तर साल कराया नहीं, अब कोरी राजनीति करने के लिए आप जातिगत जनगणना, जातिगत जनगणना अभी बिहार में हुई है ना, एक सेकेंड, हम नहीं बचना चाह रहे, हम आपको एग्जाम्पल्स दे रहे हैं, हम उसके कॉन्सिक्वेंसेस बताने की कोशिश कर रहे हैं, जबकि हमारी हमारी अभी भी
तो जातिगत जनगणना से आप बचना चाह रहे हैं ना? हाँ, डिरेल कर रहे हैं कि जातिगत जनगणना पे बात ना आए।
हमारी अभी भी यह डिमांड है, हमारी पार्टी की अभी भी यह डिमांड, जातिगत जनगणना होनी चाहिए, होनी चाहिए, होनी चाहिए।
जातिगत जनगणना होनी चाहिए कि नहीं?
लेकिन इस इस कॉन्स्पिरेसी में सारी पार्टियां दावेदार हैं, उसमें साझेदार हैं, बल्कि क्यों नहीं कराई आपने सत्तर साल में?
हम्म।
किस किस की सरकारें नहीं रही?
और बीजेपी भी वही काम कर रही है, मना नहीं किया।
बीजेपी ने तो अभी मना नहीं किया, अब उनको दस साल से दस साल से मौका मिला है। और आप संदीप जी ये बात लिख लीजिए, सेंसिटिव सरकार है, जो मुद्दा आप दोगे उस मुद्दे को चलने दिया जाएगा और ये जातिगत जनगणना कभी भी कराने की अनाउंसमेंट भी कर सकते हैं। It's a trap, आप समझिए, ये राजनीतिक ट्रैप भी हो सकता है।
अच्छा, तेरह हजार करोड़ का बजटरी प्रावधान था जिसे घटाकर हजार करोड़ कर दिया गया है।
कहाँ चले गए, कहाँ चले गए, कहाँ चले गए?
जनगणना का, अरे मैं जनगणना पे ही हूं, मैं I am on on the same topic और आप जानते हैं मैं उसी पे हूं।
जातिगत, अरे भाई बजट अगर कर दिया तो एडिशनल एलोकेशन भी हो सकता है, उसमें कहाँ दिक्कत है?
अच्छा, एडिशनल एलोकेशन हो सकता, मंशा नहीं दिखती इससे।
देखिए हमारे सरकार की प्रधानमंत्री जी ने एक बात और कही थी, वो भी आप समझ लें।
हम्म,
उन्होंने कहा जाति नहीं होती, जाति तो गरीब की है, सबसे बड़ी जाति है।
और जाति अपनी भी बताते घूमे प्रधानमंत्री, पर जाति नहीं होती।
गर, तो क्या उसमें आपकी, मैं बैठा हूं, मेरी भी जाति है, आप भी, ये
मतलब जब मेरा दिल करे पहले जाति बताएंगे, ये भी बताएंगे उनतीस हमने पिछड़ी जाति के मंत्री बना दिए कि जी रामनाथ कोविंद एक दलित को हमने राष्ट्रपति बना दिया, एक आदिवासी को हमने राष्ट्रपति बना दिया, और अब की नहीं जाति तो होती ही नहीं।
जो sandeep जी अगर कोई, अरे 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 ये ये देखिए
ज्ञान दिया जाता है जाति के बारे में कि गरीब, युवा, अन्नदाता और नारी जाति है।
जाति हर आदमी के पीछे लगी हुई है, पैदाइशी लगी हुई है और सदियों से लगी आ रही है, उसको कोई छुटा नहीं सकता।
हम्म, हम्म,
हाँ, 1980 के दशक में दुबे जी बैठे हैं, बिहार में हम लोगों ने एक प्रण किया था उस वक्त कि हम लोग अपने नाम के आगे जाति नहीं लिखेंगे, लेकिन वो चला, कुछ साथ चला, कुछ लोगों ने माना, लेकिन अल्टीमेटली घूम फिर के वहीं आ गए।
हम्म, हम्म।
तो जाति तो पीछे, जाति
घूम ही रहे हैं हम, गोल गोल ही घूम रहे हैं। क्या एक मिनट, सुरेंद्र राजपूत, मतलब कमाल का तर्क है कि आ, किसी ने ये कह दिया कि जिसको जिसकी जाति का ही पता नहीं वो जातिगत जनगणना करा रहा है। अब इसमें गाली कैसे हो गई? और जाति पूछ भी ली, आप तो कह रहे हैं ना कि भाई सरकार पूछ नहीं रही जाति, जातिगत जनगणना नहीं करा रही, तो जातिगत जनगणना कराकर सरकार गाली देगी आम जनता को?
आ, sandeep भाई अब थोड़ा सा मेरे को समय दे दीजिएगा, जैसे एडवोकेट वाजपेयी जी को दिया आपने, एडवोकेट वाजपेयी जी अपनी सारी सुप्रीम कोर्ट की विद्वता से Narendra Modi जी के कुत्सित प्रयासों को बचाने का काम कर रहे थे। और Narendra Modi जी से भी अगर हम पूछ लें, कह रहे मोदी जी तेरी जात का पता नहीं किस जात का है तू, जिसे अपनी जात का पता नहीं वो जात बताएगा। एक बार पूछ के देख लो Narendra Modi जी से, पूरे देश में आग लगा देंगे भाजपा वाले। गाली नहीं तो आपको जाति पूछनी थी। राहुल गांधी हो चाहे akhilesh yadav जी हो, उनकी जाति तो एक मिनट में दस बार स्क्रॉल होती है विधान क्या नाम लोकसभा के पटल पर ना कि akhilesh yadav सांसद कन्नौज, राहुल।
हाँ, तो बात इतनी सी थी कि जाति तो जग जाहिर है, सबको पता है।
sandeep भाई कहते ना कि कितने मासूम
अब सेंसस अधिकारी जाएगा, पूछेगा जी अपनी जाति बताइए, तो क्या अपमान हो जाएगा?
सर, आप आप पूछ पूछ नहीं नहीं मैं वही तो आपसे कह रहा हूं ना सर कि आप कितने कहते हैं कितने मासूम लग रहे हो, तुमको जो जालिम कहे वो झूठा।
हम्म,
आपको भी पता है आप क्या कह रहे हो, डेविल्स एडवोकेट बन रहे हो यार sandeep जी। आपसे ही मैं बताऊं क्यों sandeep भाई तेरी जात का पता है क्या, किस जात का है तू, किसका लड़का?
उसके बाद लेके लठ जो आप चलोगे, आप बता दो, यहाँ पर तो राहुल गांधी ना लठ लेके चले ना akhilesh yadav लठ लेके चले। आप बताओ, मैं सीधे सीधे से मैं पश्चिम वाली बात कर रहा हूं।
हाँ।
अगर आपसे वही क्वेश्चन अनुराग ठाकुर सदन के बाहर कर दे कि sandeep chaudhary तुम्हारी जात का पता नहीं, बताओ तुम्हारी जात क्या है, उसके बाद आप बताओ आपका रिएक्शन क्या रहेगा।
हम्म।
जो जवाब आपका वो जवाब मेरा, वही जवाब कांग्रेस का, वही जवाब akhilesh yadav का। आप बता दो आपका जवाब क्या होगा। यहां पर देखिए, मैं आपको बताता हूं, सुनिए सुनिए सर, सुनिए सर, सुनिए सुनिए, दो दो मिनट आप, अरे
तो यहां जात जब पूछी जाएगी वो ठीक है, आपने आपने जो एक मिनट जो प्रतिक्रिया दी वो ठीक है अपनी जगह, वो आप लोगों ने दी ना, माफी के लिए कोई दबाव बनाया है।
जी जी सर, मैं, मैं, मेरे, मेरी पूरी बात सुन लीजिए सर, एक, एक तीस सेकंड, तीस, तीस सेकंड की बात।
हाँ सुनाइए।
असल बात यहां पर जब जब लोगों ने आरक्षण की बात करी, जब जब लोगों ने पिछड़ों की बात करी, महात्मा गांधी ने जब हरिजन बस्तियों में काम किया तब संघ वालों ने उनकी जात पूछी। जवाहरलाल नेहरू जी जब आरक्षण लेकर के आए संविधान सभा में, तब जनसंघ ने, हिंदू महासभा ने, रामराज परिषद ने उनकी जात पूछी। वीपी सिंह जब मंडल कमीशन लेकर के आए तब भाजपा वालों ने उनकी जात पूछी। तो ये कोई नई बात नहीं है लोगों के लिए, गाली देना नई बात हमेशा है।
अपनी बात तो छिपा गए, आधी बात उजागर की, आधी बात छिपा गए।
कौन?
काका कालेलकर पिछड़ा आयोग का पिछड़ा आयोग, पहला आयोग जो बना उन्नीस सौ तिरपन में, उसकी सिफारिशों को खारिज कर दिया उन्नीस सौ इकसठ के जनगणना में जवाहरलाल नेहरू ने।
हाँ बताइए ना जी।
मंडल आयोग आया, उसको आपने ठंडे बस्ते में डाला रखा पूरे अस्सी के दशक में। आपने क्या किया?
हम्म। हम, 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 हम बताते हैं हमने क्या किया। हम उस गलती के लिए, उस हिमालयन ब्लंडर के लिए राहुल गांधी भी हाथ जोड़ करके माफी मांग चुके हैं, पूरी कांग्रेस माफी मांग चुकी है और कह चुकी है कि जाति जनगणना न कराना एक ऐतिहासिक भूल थी। इसके बाद क्या फांसी दे दोगे? आज की डेट में हमारा विषय अनुराग ठाकुर नहीं है, हमारा विषय Narendra Modi है। आज की डेट में जो अनुराग ठाकुर इमेच्योर हो सकता है, अनुराग ठाकुर नया बच्चा हो सकता है, अनुराग ठाकुर ठाकुर है, धूमल है या कुछ और है, हम कुछ नहीं जानते उसके बारे में, इमेच्योर है, कोई बात नहीं। लेकिन अनुराग ठाकुर को पेट्रोनेज जिस आदमी ने करी वो तो मैच्योर है, वो तो देश का प्रधानमंत्री है, उसके खिलाफ प्रिविलेज आना चाहिए। मैं आपको बताऊं, Narendra Modi जी ने जो क्या नाम, इस गाली को जो उन्होंने वो किया, और ये उन्होंने उसी तरीके से किया जैसे उन्होंने संसद के अंदर जब साध्वी ने कहा था कि राम जादे वर्सेस हराम जादे है, जो हराम जादे कहने वालों को जब उन्होंने पेट्रोनेज किया था।
तो संबित पात्रा जो कहते हैं सुरेंद्र राजपूत कि अनुराग ठाकुर ने तो किसी का नाम नहीं लिया, उस पर आप भड़क गए और इतने आप भी उत्तेजित और उद्वेलित दिखाई दे रहे हैं।
ज... जी जी हाँ हाँ
राहुल गांधी पत्रकारों से जाति पूछते हैं, अधिकारियों से जाति पूछते हैं, जजों की जाति पूछते हैं, सैनिकों की जाति पूछते हैं, तो सबका अपमान कर रहे हैं क्या?
हाँ हाँ
सबको गाली दे रहे हैं क्या?
नहीं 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 नहीं, मैं आपसे फिर से कहता हूं, मैं आपसे अगर sandeep भाई आपसे पूछूं कि sandeep chaudhary साहब आपकी जाति क्या है, आप कहोगे जाट हूं।
अगर आपसे यह पूछा जाएगा कि क्या नाम, जिसकी जात का पता sandeep, तेरी जात का पता नहीं, किस जात का है तू, ये गाली होगी। इसको, इस अंतर को आपको देखना पड़ेगा, इस अंतर पर बहस आपको करनी पड़ेगी। जब आप इस अंतर पर बहस करेंगे तो सारे प्रश्न खुल जाएंगे। मैं आपसे बताऊं, गाली दी है अनुराग ठाकुर ने, हमें कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि, अ, ने, ने, क्या नाम, नेहरू जी को भी दी, गांधी को भी दी, वीपी सिंह को भी दी, और जिन जिन लोगों ने जाति की बात करी, चाहे मुलायम सिंह जी हो, उनको भी संभ्रांत वर्ग ने गाली दी, चौधरी चरण सिंह जी हो, उनको भी गाली दी, चौधरी चरण सिंह से लेकर के जितने भी, चाहे कर्पूरी ठाकुर हो, लालू जी हो, एम के स्टालिन हो, कोई भी हो, सबको गाली दी गई है सामंतवाद के द्वारा। और आज की डेट में भारतीय जनता पार्टी अगर सामंतवाद का खेल खेल रही है तो उसमें अनुप्रिया पटेल जैसे लोग भी हैं जो साफ साफ कह रहे हैं जाति जनगणना के साथ है। ए के वाजपेयी जी तो दोनों हाथों में लड्डू रखना चाहते हैं, अगर ये जाति क्या नाम जाति जनगणना के साथ में है तो निश्चित तौर पर आए, हमारे साथ आए, कम से कम फिर Narendra Modi के उस निर्लज्ज वक्तव्य का बचाव न करें जिस निर्लज्ज वक्तव्य में वो कह रहे हैं कि अनुराग ठाकुर शाबाश, तूने बहुत अच्छा काम किया।
पर इसमें हम जो असल दिक्कत है, क्या उसको अभी भी नजरअंदाज कर रहे हैं, उसकी अनदेखी कर रहे हैं क्या?
उस
मलूक नागर, आप जिस विरासत को रिप्रेजेंट करते हैं, चौधरी चरण सिंह की विरासत, छत्तीस बिरादरी की विरासत, भाईचारे की जो बात होती थी, अब जाति जो ये कुलाचे मार रही है और इसमें राजनीतिक नफा नुकसान का जो आकलन है, इसमें अगड़ा बनाम पिछड़े का खेल भी साफ दिख रहा है कि सालों से, दशकों से, शतकों से जो एक व्यवस्था जो ऊपर वाले नीचे वाली बहुतायत पर कब्जा किए हुए बैठे हैं, उस सवाल को एड्रेस करने से अब भी इनकार किया जा रहा है क्या? कहानी वहां है क्या?
sandeep जी, 1931 में जनगणना हुई, 1947 में देश आजाद हुआ। कॉन्स्टिट्यूट में ये जो आज तलखी दिख रही है कॉन्स्टिट्यूट असेंबली में, ये दिखा। और दो उन्नीस सौ बावन में आजादी के बाद नेहरू जी लेके आए जाति जनगणना एक्ट, और उस वो बिल्कुल सामान्य रहा। आप लोगों ने, पिछड़े लोगों ने, दलितों ने भी जो लड़ाई लड़ी आजादी की, उनको ट्राइबल्स डिक्लेयर कर दिया था अंग्रेजों ने। उन्नीस सौ बावन में उनको ट्राइबल्स से रिलीज करा। 1968 में उन ट्राइबल्स के लिए विमुख जाति का नाम देके उनको सुविधाएं दी, जो बिल्कुल मिली नहीं। अभी भी पूरे देश में कहीं-कहीं मिल रही हैं, कहीं-कहीं नहीं मिल रही हैं।
तो उनकी गिनती तो हो जानी चाहिए ना, उनकी गिनती हो जानी चाहिए कि गोल गोल घूमना चाहिए।
अब 2011 में ये मुद्दा फिर उठा, जब मनमोहन सिंह जी प्रधानमंत्री थे, इस पे चालू किया। जो अभी आपने कहा कि उसे सर्वे नाम दिया, वो उन्नीस सौ बावन का एक्ट सामने आया।
तो क्यों नहीं कांग्रेस ने कभी वो एक्ट बदला? और आज अगर पूरे देश में 2024 का चुनाव लड़ा गया और दो सत्रहवीं लोकसभा में आपने भी कहा, मैंने अपनी आंखों से देखा, माननीय प्रधानमंत्री ने कहा मैंने इतने दलित मिनिस्टर बनाए, इतने पिछड़े मिनिस्टर बनाए, और उस पे आके जब कांग्रेस ने देख लिया, इसके अलावा चारा नहीं है।
तो कांग्रेस को लटका दो ना, सूली पे टांग दो। अब सवाल आज 2024 में ना पूछा जाए क्या मलूक नागर साहब? मलूक नागर साहब, आपका अभी फोन कटा हुआ है तो आप मेरा क्रॉस क्वेश्चन नहीं सुन पा रहे हैं, मैं फोन जोड़ रहा हूं। लेकिन यहां पर उदयवीर सिंह, ये राजनीतिक नफे नुकसान के लिए जाति का प्रेम हिचकोले मार रहा है क्या? आप तो जातिविहीन समाज की परिकल्पना भी करते थे ना।
sandeep जी जी थोड़ा, क्योंकि हम दूर बैठे हैं आपसे, आवाज़ जाने में आपकी आवाज़ आती है उसमें टाइम लग जाता है, इसलिए बीच में न टोकना, मेरी बात पूरी होने देना। sandeep जी, आपसे अनुरोध है। देखिए, सवाल ये है कि कोई अपनी जात बताना चाहता है, अपनी जात की क्या परेशानियां बताना चाहता है, एक विषय है। लेकिन जाति जनगणना के लिए, सामाजिक न्याय के लिए अगर सवाल उठाने के लिए अपनी जात बताना जरूरी है, क्योंकि पूर्व मंत्री अनुराग ठाकुर ने सरकार की तरफ से कहा कि जिनकी जात नहीं पता वो जनगणना कराना चाहते हैं। यानी अगर उनकी बात को आप मान लें तो गांधी जी से लेके और जनेश्वर मिश्रा जी तक और महात्मा बुद्ध से लेके कबीर तक किसी को सामाजिक परिवर्तन और दूसरे लोगों को उत्थान के लिए आवाज उठाने का हक नहीं था। प्रश्न ये है, दूसरा एक प्रश्न तो ये है कि सकारात्मक भाव से मुद्दा उठाने के लिए जात का पता होना जरूरी नहीं है, और जो जात पूछ रहा है वो सामाजिक न्याय के मुद्दे को पीछे करके उस आदमी को कटघरे में खड़ा करना चाहता है जो सही सवाल उठा रहा है। दूसरी बात यह है, संसद के अंदर संसद सदस्य सब हैं, सबके अधिकार हैं, सबकी बराबरी है। वहां आप एक दूसरे की जात से नहीं पहचान सकते। आप अपनी अपने ऊपर हुई एट्रोसिटीज बता सकते हैं, लेकिन आप ये नहीं कह सकते कि आप फलानी जात के इसलिए कैसे उठा रहे हैं, कैसे बात कर रहे हैं।
मतलब संसद में जात के नाम पर पहचान ना हो, आम जीवन में आदमी की पहचान जात से होनी चाहिए।
ये बिल्कुल गाली जैसा ही है।
जातिगत जनगणना यही तो है, यही तो मैं समझना चाह रहा हूं आपकी मांग को लेकर।
नहीं, मैं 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 उसी बात पे आ रहा हूं। संसाधनों का कैसे बंटवारा हो रहा है यह जाति के आधार पर जानना पड़ेगा। कितना किसकी हिस्सेदारी है यह जाति के आधार पर जानना पड़ेगा। लेकिन मैं जातिगत जनगणना चाहता हूं तो इसके लिए मुझे अमुक जाति का होना पड़ेगा, ये कौन सा तर्क हुआ? और देखिए, दो बातें हैं। पहले सिद्धांत में आपको स्वीकार करना पड़ेगा, उसके बाद व्यवहार में जातिविहीन समाज की बात होगी। जो लोग जात पर सवाल उठा के सिद्धांत में ही स्वीकार नहीं कर रहे, वो व्यवहार में क्या लागू करेंगे? सवाल व्यवहार में लागू करने का हो रहा है और व्यवहार में लागू करना है तो पहले सिद्धांत में तो मान लो। सिद्धांत में ही सरकार नहीं मानना चाहती। कांग्रेस ने ऐसा किया, उसने वैसा किया, जिसने जैसा किया जनता में उसने वैसा भोगा, उसने वो स्वीकार किया।
किरण रिजिजू जो देश के संसदीय कार्य मंत्री हैं उदयवीर, वो कह रहे हैं यही लोग जो जाति पूछते रहते हैं, कांग्रेस ने ये षड्यंत्र रचा है, विपक्ष ने षड्यंत्र रचा है, जाति के नाम पर देश को तोड़ना चाहते हैं आप, ये विशुद्ध राजनीति कर रहे हैं आप।
जी, भारतीय जनता पार्टी के पास दो ही विषय हैं। अगर आपने कोई सवाल पूछा तो आप धर्म विरोधी हैं, अगर आपने कोई और सवाल पूछा तो आप देश विरोधी हैं। इस देश को एक करने के लिए जातियों के बीच में और अन्य तरह के जो भेदभाव हैं उनको मिटाना जरूरी है। उनको मिटाना है तो उनके भेदभाव को समझना जरूरी है, उनको समझना है तो कितने संसाधन किसके पास हैं इसकी जानकारी जरूरी है। इसलिए पहले जातिगत जनगणना होगी, उसके बाद किसकी क्या पोजीशन है उसके हिसाब से नीतियां लागू होंगी। और जब हम सामाजिक एक जो जातिविहीन समाज की ओर तभी तो बढ़ेंगे जब हमको पता हो कि कितनी दूरियां हैं, उनको कैसे कम करना है।
तो वो तो कांग्रेस कर नहीं पाई ना।
जो आरक्षण विरोधी लोग हैं वो बात करते हैं कि आरक्षण का बंटवारा सही नहीं हो रहा।
अस्सी के दशक में ना जात पर ना पात पर, इंदिरा जी की बात पर मोहर लगेगी हाथ पर, ये नारा बुलंद किया जाता था। जातिविहीन समाज भी नहीं बना पाए, ना जातियों की पहचान या गणगणना जनगणना करा पाई कांग्रेस। और केशव प्रसाद मौर्य इसलिए कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कांग्रेस के मोहरा सपा बहादुर akhilesh yadav जिस तरह से राहुल गांधी की जाति पूछने पर उखड़े, उससे वो नेता कम बल्कि गांधी परिवार के दरबारी ज्यादा लगे। कांग्रेस करा नहीं पाई, आप उन्हीं का समर्थन कर रहे हैं।
देखिए देखिए केशव मौर्य जी जैसे नॉन सीरियस आदमी को इस गंभीर बहस में मैं चर्चा नहीं करना चाहता, वो विषय नहीं है। विषय ये है कि कांग्रेस जब खुद कह रही है कि जाति जनगणना के विषय पे हमारी गलती थी, हमने स्वीकार कर लिया। भारतीय जनता पार्टी हम सोच सकते हैं, विचार कर सकते हैं, अरे करो ना, आप विपक्ष में रहते तो करते थे। अरे ग्यारह में गिनती हुई, कांग्रेस ने आंकड़े जारी नहीं किए, आप चौदह में आके आंकड़े, आंकड़े जारी कर देते।
हम्म
एकदम सही ना सही, कुछ अनुमान तो लग जाता देश को।
हम्म
कांग्रेस ने नहीं किया इसलिए मैं भी नहीं कर रहा, तो आप कांग्रेस में भर्ती हो जाओ ना, आप कांग्रेस में चले जाओ।
तो ये अगड़े बनाम पिछड़े की लड़ाई है कहीं ना कहीं, जहां हम चर्चा कर रहे थे, आपका फोन कट गया था मलूक नागर।
क्यों भारतीय जनता पार्टी में होके आप कांग्रेस का विरोध करते रहे?
भाई पिछड़े का हक होना चाहिए ना, ये छत्तीस बिरादरी जो हैं उनका भी संसाधनों पर हक है कि नहीं? जब तक गिनती नहीं होगी तब तक कैसे पता लग पाएगा और सही बंटवारा कैसे हो पाएगा?
sandeep जी, मेरा फोन कट गया था, थैंक यू दोबारा मौका देने के लिए। मैं तो यही कह रहा हूँ, साठ साल में राजपूत जी की अच्छी बात है, सीधा सीधा एडमिट करते हैं, और हमारे साथी समाजवादी हम तो बड़ी रेस्पेक्ट करते हैं, वो गोल गोल घुमा के कर रहे हैं, रफू कर रहे हैं अभी। सीधी सी बात है, साठ साल में पिछड़ों को और दलितों को हक नहीं मिला। राहुल गांधी जी कह चुके हैं, मैं प्रधानमंत्री कार्यालय में अपने पिताजी के पे, दादी दादी के पर, पड़नाना के मैं जाता था, बहुत अच्छी बात है। राजपूत जी ने कहा माफी मांग ली, बहुत अच्छी बात है। पर आज जब तुम पत्रकारों की जाति पूछते हो, पूरे देश की जाति पूछ रहे हो, पूरे देश की जनगणना की बात पूछ रहे हो, सभी लोग चाहते भी हैं, ऐसी स्थिति में तुम इतने बिखर जाते हो, इतने चिढ़ जाते हो, इतना लड़ने लगते हो, हंगामा करते हो, संसद नहीं चलने देते हो।
नहीं नहीं, वो लहजा और अंदाज देखिए, आप भी गांव देहात से आते हैं, मलूक नागर साहब को ये कहे अरे भाई मलूक अपनी जात बताइए तो कौन सी जात का है, तो आप उसे सामान्य तरीके से लेंगे या क्या करेंगे उस व्यक्ति का?
जी। मैं तो मैं तो कहूंगा, मैं तो छाती ठोक के कहूंगा पिछड़ा हूं, मैं भी पिछड़ा, sandeep भाई भी पिछड़े है, ये जाट है, गुजर है,
आपको कहने की जरूरत नहीं, ना मुझे बताने की जरूरत। मुझसे भी सुरेंद्र राजपूत ने ये पूछा, हमें बताने की जरूरत नहीं। कोई इस लहजे में पूछेगा कि भाई तेरी जात के है,
नहीं हमें को, हमें कोई सुना, हम ये कहेंगे हमारी जात पिछड़े में है, हम जाट और गुजर हैं दोनों।
ना जी, अब तो राजनेता ना ना मलूक भाई, अब तो इब इब ए बाप, अब आप राजनेता की तरह बोलने लगे, या बात मेरे पेट में नहीं उतरती, या हजम नहीं हुई ना।
और भाई सुरेंद्र तुझे क्या दिक्कत हो रही है ये बता दे मेरे भाई। नहीं ऐसा नहीं है, मैं तो सीधी बात कर रहा हूं चौधरी साहब, मैं तो सीधी चौधरी साहब, मैं तो चौधरी साहब, अच्छा एक काम करो चौधरी साहब, चौधरी साहब, चौधरी चौधरी साहब, चौधरी साहब, चौधरी साहब, चौधरी साहब, देखिए मेरे आठ सौ चौसठ मुद्दे उठाए सत्रहवीं लोकसभा में सबसे ज्यादा, उनमें ज्यादातर स्पीच पिछड़ों और दलितों पे हैं, तो मैं तो छाती ठोक के कह रहा हूं अभी आपके सामने।
सीधी कहाँ कर रहे, बहुत टेढ़ी बात कर रहे हो। प्रोग्राम का नाम ही सीधी सीधा सवाल है। बिल्कुल उठाए
अरे इनको क्या दिक्कत हो रही है अगर इनकी पूछ ली, ये पत्रकारों की पूछते हैं, साठ साल के लिए माफी मांगते हैं, तो चिढ़ते क्यों हैं? इन्हें थैंक यू कहना चाहिए कि चलिए कम से कम Parliament में जाति की बात तो हुई, और अब हमें उम्मीद जगती है कि पिछड़ों की जो दलितों की
नहीं, ये कड़वी हकीकत दबी रह जाती है क्या मलूक नागर साहब? कुछ मैंने बड़ी अच्छी रिसर्च निकाली है और खास ये आपके लिए प्योर रिसर्च है 2021 की, भारतीय जाति व्यवस्था पर ये रिसर्च हुई। इसमें क्या पाया गया, ये ऐसी इसकी जड़ें इस इतनी मजबूत हैं हमारे देश में कि अलग-अलग जातियों में करीबी दोस्ती यारी भी नहीं होती, अपनी ही जाति में करीबी दोस्ती होती है।
जी।
चौबीस फीसदी भारतीयों की राय कि मेरी ही जाति के होंगे, छियालीस फीसदी भारतीयों का मत ज्यादातर दोस्त ज्यादातर एक ही जात के होंगे।
जी।
और आईआईटी मुंबई में एक स्टडी हुई 2023 की, आंतरिक सर्वे हुआ, सैंतीस फीसदी से ज्यादा दलित आदिवासी छात्रों के साथ भेदभाव हुआ।
जी
और कैसे होता है, आपकी रैंक पूछते हैं
जी।
और रैंक से अंदाजा हो जाता है आप कोटे वाले हैं या बिना कोटे वाले हैं।
जी
और उनको घेटोआइज कर दिया जाता है, उनका बहिष्कार होता है।
जी।
और आईआईटी मुंबई क्या, मैं तो मीडिया की बात भी यहाँ लेकर आऊँगा, कितने संपादक हैं जो ब्राह्मण या भूमिहार नहीं है? पिछड़ी जाति के दलित कितने संपादक हुए अखबारों में या टीवी चैनलों में?
जी।
तो इस कड़वी हकीकत को जब कोई उजागर करने आए, सारी ताकतें लग जाती हैं इसे दबाने के लिए।
जी मैं देखिए sandeep जी, मैं तो ये जानता हूँ इस देश के माननीय प्रधानमंत्री सत्रहवीं लोकसभा में कहते हैं मैंने इतने दलित और इतने पिछड़े बनाए, तो फिर बात कहाँ रह गई? अभी मैं कह रहा हूँ, मैं जब मेरा फ्लो बना, मेरा टेलीफोन कट गया था, कटा कैसे?
तो गिनती हो जाए ना, बनाए से क्या होता है, मंत्री बनाने से क्या होता है? कितने सचिव हैं, कितने प्रोफेसर हैं, वो मैंने आंकड़ा बताया यहां पर।
मेरा टेलीफोन के, मेरा टेलीफोन, मेरा टेलीफोन, मेरे
टॉप 1000 कंपनियों में ओबीसी, एससी, एसटी सात दशमलव चार फीसदी कुल वर्कफोर्स में टॉप पोजीशंस में कितने हैं, वो तो zero point zero zero one percent आएगा।
देखिए
इस पे बात नहीं होनी चाहिए। पिछहत्तर साल आजादी के हमने मना लिए,
sandeep जी एक बात तो बहुत अच्छी है, सं, sandeep जी एक बात तो बहुत अच्छी, sandeep जी एक बात तो बहुत अच्छी है, बाबा अंबेडकर साहब और चौधरी चरण सिंह और बहुत सारे बड़े नेताओं की सोच के अनुसार आज खुल के चर्चा हो रही है पिछड़ों पे और दलित पे। इससे बढ़िया कोई दिन हो ही नहीं सकता। किसको गाली लगी, किसकी बेइज्जती हुई, कहां लड़ाई हुई, किसने झूठ बोला, किसने साठ साल शोषण करा, किसने वोट ले गए ने कुछ नहीं दिया, वो एक अलग का सब्जेक्ट है। पर आज कम से कम खुल के बात हो रही है बाबा अंबेडकर साहब की विचारधारा, चौधरी चरण सिंह जी की सोच।
तो कुछ चुनिंदा लोगों, चुनिंदा जातियों का वर्चस्व देश में हमारे समाज पर कब तक रहेगा? सवाल यहां है ना, उस सवाल से हम कन्नी काट जाते हैं क्या राजनीतिक नफे नुकसान में? उदयवीर, आप जोड़ना चाह रहे थे इस सवाल में कुछ,
पर यह तो एक बहुत ही खूबसूरत बहस।
जी सर।
बोलिए नागर साहब, उसके बाद उदयवीर सिंह।
जी मैं तो एक ही बात कह रहा हूं चौधरी साहब, आपको भी धन्यवाद, संसद को भी झुक करके नमन, और, और बाबा अंबेडकर साहब की सोच, चौधरी चरण सिंह जी की विचारधारा, और खुल के बात हो रही है पिछड़ों की और दलितों की। साठ साल तक कुछ नहीं मिला, ये माफी मांग चुके कांग्रेस के हमारे साथी लोग जो उनकी वोट ले ली, धोखा मिला, शोषण हुआ पिछड़ों को भी, दलितों को भी।
तो अब तो बीजेपी की जिम्मेदारी है ना, जिसको समर्थन आप दे रहे हैं।
अब, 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 अब मुझे, अब मुझे लग रहा है चर्चा, अब
उदयवीर सिंह क्विक कमेंट, अभी अभय दुबे शांत बैठे हुए हैं। उदयवीर सिंह अब स्क्रीन पर।
sandeep जी, बार बार कहा जा रहा है कि पत्रकारों की जात पूछते हैं। अगर कोई ये कहता है कि आरक्षण की क्या जरूरत है, सामाजिक न्याय की क्या जरूरत है, ओपन कंपटीशन है, तो आपको पूछना पड़ेगा कि आप किस मानसिकता से पूछ रहे हैं, आप किस जात के हैं।
और यदि आप, मैं मंदिर जाता हूँ तो कहते हैं कि फलानी जात का आया, ये मंदिर धुलवा दीजिए। मैं मुख्यमंत्री आवास में से निकल के मुख्यमंत्री जा रहे हैं, दूसरे आ रहे हैं, कहें इसे गंगाजल से धुलवाइए, तो हम सवाल करेंगे कि जाति भेदभाव कर रहे हैं।
हम्म
सवाल यह है कि जाति का प्रयोग और जाति पूछने का उद्देश्य जातिगत व्यवस्था को तोड़ने के लिए किया जा रहा है या बढ़ाने के लिए किया जा रहा है।
हम्म।
जब जाति घृणा बढ़ाने के लिए आप जाति पूछते हैं तो हमारा विरोध है और रहेगा। अगर कोई संसद में यह कहे कि जातिगत जनगणना होनी चाहिए और आप कहेंगे किस जात के हो, तुम्हारी जात का पता नहीं, तुम क्या गणना कराओगे? और अगर कोई ये कहे कि आप सामाजिक न्याय के खड़े हो, गैर बराबरी के खिलाफ खड़े हो, तो आप किस मानसिकता से बात कर रहे हो?
ठीक है, फेयर पॉइंट है ये।
दोनों बातों का अंतर मुझे लगता है स्पष्ट।
यहाँ पर जो उदयवीर कह रहे हैं, एक सेकंड उदयवीर, अभय दुबे, कि जाति का इस्तेमाल अगर भेदभाव बढ़ाने के लिए किया जाता है, जो हुआ है इस समाज में तीन हजार साल हमने वो भुगता है, तो जाति की चर्चा नहीं होनी चाहिए। पर अगर सामाजिक समरसता, समानता, बराबरी के लिए ये काम किया जा रहा है तो क्यों ना हो, क्यों ना पूछी जाए जाति।
नहीं नहीं नहीं, जाति जरूर पूछी जानी चाहिए। मेरा कहना है कि जाति के प्रश्न पर जो बेचैनियां हैं, जो संसद में भी हमें दिखाई पड़ी, अनुराग ठाकुर, राहुल गांधी और akhilesh yadav की बहस में, इसका एक कारण मेरी समझ में आया, वो मैं आपको बताता हूं।
हम्म
कांग्रेस ने अपने इतिहास में आज़ादी के बाद में ओबीसी राजनीति में कदम नहीं रखा था।
हम्म
ओबीसी वोट साठ के दशक से उसके हाथ से निकलते चले गए, लेकिन कांग्रेस ने उसको वापस जीतने की कोशिश नहीं की।
हम्म।
एक आध बार अर्जुन, हाँ, ए, हाँ, एक आध बार अर्जुन सिंह ने कुछ कोशिश की थी, लेकिन वो भी बहुत ही कमजोर सी कोशिश थी, उसको आगे कभी बढ़ाया नहीं गया।
और मंडल ने तो क्षत्रपों को जन्म दे दिया। हम्म
लेकिन राहुल गांधी के नेतृत्व में कांग्रेस पिछले तीन चार साल से जाति के प्रश्न को उठाते हुए ओबीसी जातियों की हमदर्दी प्राप्त करने की कोशिश कर रही है। उसने देश की दो प्रमुख ओबीसी पार्टियां जो हैं उनके साथ में बड़ा जबरदस्त अलायंस कर रखा है बिहार में और यहाँ पे। और हाँ, और जो उनके सिद्धरमैया जो कर्नाटक में उनके मुख्यमंत्री हैं, वो भी अहिंदा की नीति लेके चलते हैं, वो भी ओबीसी अलायंस की नीति है।
उत्तर प्रदेश में। हम्म हम्म हम्म।
तो कांग्रेस मुख्य तौर पर देश की राजनीति में अपनी दावेदारी दोबारा स्थापित करने के लिए और भाजपा से आगे निकलने के लिए ओबीसी कार्ड को लगातार बिना रुके हुए आक्रामक तरीके से खेल रही है, और इसको अभी लोकसभा चुनाव में कुछ कुछ दिखाई पड़ा है, कुछ कामयाबी मिल रही है, तो इसकी वजह से बहुत बेचैनियां हैं।
तो यहाँ पर पोल खोल दी है कांग्रेस की अनुराग ठाकुर ने, या अनुराग ठाकुर ने और असलहा दे दिया, आग में घी डाल दिया।
मेरा तो मानना है कि अनुराग, मेरा तो मानना है कि अनुराग ठाकुर ने जो भाषण दिया है उससे भारतीय जनता पार्टी को काफी नुकसान होगा।
नहीं, प्रधानमंत्री तो ट्वीट कर रहे हैं कि व्यंग और तथ्य का समावेश है उनके बयान में।
प्रधानमंत्री नहीं नहीं प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री ने तो लोकसभा लोकसभा की जो मुहिम चलाई थी उसमें बहुत सी बातें ऐसी कही थी, इससे भाजपा को बहुत नुकसान हुआ। मेरा कहना प्रधानमंत्री ट्वीट कर रहे हैं केवल इससे नहीं कि मेरी अपनी समीक्षा यह है कि उससे भारतीय जनता पार्टी को नुकसान होगा। देखिए, भाजपा आरक्षण और जाति के प्रश्न पर डिप्लोमेटिक रवैया अपनाती है, वो खुल के कभी उसका विरोध नहीं करती आरक्षण का, लेकिन
हम्म। और इसमें निर्मला सीतारमन का राजीव गांधी फाउंडेशन और राजीव गांधी चैरिटेबल ट्रस्ट में कि भाई कितने पिछड़े, पर फिर आरएसएस में कितने पिछड़े और कितने दलित सरसंचालक हुए।
वो ठीक बात है उनकी, नहीं नहीं वो ठीक बात है, वो ठीक, वो, वो बात भी सही है, नहीं वो बात भी सही है। दिक्कत की बात यह है कि अगर हम इसको माइक्रो डिटेल में जाएंगे, संगठन और व्यक्तियों पर जाएंगे, तो बहस जो है बिखर जाएगी।
हम्म
असली बात यह है कि राजनीतिक प्रतियोगिता किस धरातल पर हो रही है।
हम्म
राजनीतिक प्रतियोगिता ओबीसी और दलित के और आदिवासी के धरातल पर हो रही है, जम के हो रही है।
हम्म
कांग्रेस उसकी खिलाड़ी नहीं थी, कांग्रेस उस मैदान में जम के कूद पड़ी है।
हम्म
उसने अपने राष्ट्रीय एजेंडे को अपने घोषणा पत्र का हिस्सा बनाया है स्पष्ट रूप से।
हम्म।
भारतीय जनता पार्टी पहले की तरह ही बीच का रवैया अपनाते हुए एक डिप्लोमेटिक रवैया अख्तियार कर रही है, तो उसमें बेचैनी, इसकी बेचैनी कारण यह है।
तो मतलब इसमें जाति जाति का इस्तेमाल होगा, समाज और बटेगा या ये भेदभाव कम होगा, और इसमें राजनीतिक नफा नुकसान भी जुड़ा हुआ है। और साथ ही साथ चाहे बीजेपी हो या कांग्रेस, पोल सबकी खुल रही है। एक व्यवस्था चली आ रही है बड़ी कन्वीनियंट की कुछ लोग ही वो रूलिंग क्लास हैं और बाकी तो गुलाम हैं, उनका इस्तेमाल होता रहे। बदलाव होगा या राजनीति तक सीमित रहेगा। तो जाति पर बवाल मचा हुआ है, गाली है या जातिगत जनगणना से ही कल्याण होगा। राजकुमार हमारे दर्शक हैं, ऊनावासी हैं, हिमाचल प्रदेश में रहते हैं। इनका कहना है कि देश में सरकार किसी की भी हो, हमेशा पिछड़े वर्ग ओबीसी के साथ भेदभाव हुआ है और कलई सबकी खुल रही है, उसमें कुछ कल्याण होगा ओबीसी का या खेल सिर्फ वोटों का है, ये भी पता लग जाएगा।